जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, श्रावण मास का पवित्र महीना आरंभ होते ही चारों तरफ शिव के जयकारे लगने लगते हैं। मंदिरों में भीड़ बढ़ जाती है और सबसे ज़्यादा व्रत उपवास भी इन्हीं दिनों में किए जाते हैं। अगर आप भी भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो श्रावण मास के पहले दिन या प्रत्येक शनिवार को आप ये दस काम कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं श्रावण मास में कैसे आप भोलेनाथ की पूजा अर्चना करें, कैसे आप भोलेनाथ को प्रसन्न करें, पूरी विधि के बारे में हम आपको बताएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही बने बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सावन का जो सोमवार होते हैं वो भगवान शिव को बेहद प्रिय होते हैं और श्रावण की शुरुआत 17 जुलाई से होने वाली है। तो पहले ही सोमवार से आपको भगवान शिव को प्रसन्न करना शुरू कर देना चाहिए। इसके लिए विशेषकर आप जो विधियां बताई गई हैं उनके अनुसार आप शिव को प्रसन्न करें। प्रातः सूर्योदय से पहले आप जागें, यानी सूर्य उदय होने से पहले आपको जागना है। अपने सभी शौच आदि से निर्वृत्त होकर स्नान आदि करके पूजा स्थल को स्वच्छ करके वेदी स्थापित करें। शिव मंदिर में जाकर भगवान शिवलिंग को आप दूध ज़रूर चढ़ाएं या एक लोटा जल चढ़ाएं, लेकिन भगवान पर जाकर आप मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल जरूर चढ़ा सकते हैं। फिर पूरी श्रद्धा के साथ महादेव के व्रत का आप संकल्प लें। दिन में दो बार सुबह और शाम भगवान शिव की पूजा अर्चना प्रार्थना ज़रूर करें। पूजा के लिए तिल के तेल का आप दिया जलाएं तो बहुत ही अच्छा रहता है। भगवान शिव को पुष्प अर्पित करें, बेलपत्र अर्पित करें। मंत्रोच्चार के साथ आप शिव को सुपारी, पंचामृत, नारियल और बेल की पत्तियां अर्पित करें। आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें जब तक आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं ये सारी चीज़ें। व्रत के दौरान आपको सावन व्रत कथा का अवश्य पाठ करना चाहिए या श्रावण व्रत कथा ज़रूर आपको सुननी चाहिए। हम अपने चैनल पर भी एक वीडियो डालेंगे जिसमें सावन व्रत कथा होंगे, तो आप ज़रूर सुनें। इसके बाद पूजा समाप्त होते ही प्रसाद का आप वितरण करें, सभी को प्रसाद बांटें। संध्या काल में पूजा समाप्ति के बाद व्रत खोलें और सामान्य भोजन करें या फलाहार करें तो और भी अधिक अच्छा होगा। तो आप पूरे नियम के साथ इस करें। इन सावन के सोमवार जब भी आप व्रत रखते हैं तब आप मांस, मदिरा, बाल काटना, नाखून काटना, ऐसी चीज़ों से आप ज़रूर बचें तो बेहतर होगा। और हो सके तो इस रात्रि आप ज़मीन पर सोएं तो और भी अधिक हो, अच्छा होगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।